नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK ITI Mantra YouTube channel में। बार्क वैकेंसी आ चुकी है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में और 22 में इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट है। अभी भी कुछ टाइम है, यदि अप्लाई नहीं किया है तो कर दीजिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देखकर रेगुलर क्लासेज शुरू कर रखी है उसके लिए और एग्जाम तक क्लासेज कंटिन्यू रहेगी। हर शाम छः बजे क्लास होती है और नॉन टेक जो पार्ट है हमारा प्री एग्जाम का syllabus, उसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। हर शाम छः बजे क्लास होती है और आपको इस प्लेलिस्ट में क्लासेज मिल जाएगी। पहले वाली क्लासेज बार्क प्री एग्जाम के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है, जाकर जरूर देखिए। आज की इस क्लास में हम जनरल साइंस की टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं जो प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे गए हैं। सॉल्यूशन करवाएंगे और बताएंगे कि कहां कहां ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, कितनी बार क्वेश्चन आया है और कैसे इसका आंसर करना है। चलिए शुरुआत करते हैं। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हर शाम आप छः बजे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए और अपने क्वेश्चन के साथ आंसर भी बताइए आपको कितना आता है। एक प्रकार से आपका एक मॉक टेस्ट हो जाएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस क्लासेज को देख पाएँ। और भी कितने भी एग्जाम होंगे, जैसे कि cpri का एग्जाम होना है, navy Tradesman का एग्जाम होना है, railway alp technician की वैकेंसी आएगी और उसका भी एग्जाम होगा, NPCIL के एग्जाम होते रहते हैं और अभी महाराष्ट्र में जो वैकेंसी आई हुई है उसके भी एग्जाम होंगे, दिल्ली मेट्रो, drdo, कई एग्जाम हैं जिसके नॉन टेक की तैयारी करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ITI based non tech आपको इस चैनल पर प्रोवाइड करवाया जाता है। चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन पूछा गया है बायोगैस में मीथेन का प्रतिशत कितना होता है, और ये क्वेश्चन पूछा गया था railway alp और टेक्नीशियन के पेपर 2018 में। जनरल साइंस का क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके भी आ सकते हैं क्योंकि कई ऐसे क्वेश्चन थे जो drdo STAB के एग्जाम में रिपीट हुए थे। रेलवे के एग्जाम में जो 2018 में पूछे गए थे वो अभी 2022 के drdo ceptam 10 में रिपीट हुए थे। तो आप इन क्वेश्चन को जरूर पढ़िए, हो सकता है आपके भी रिपीट हो जाए। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप कर पाएंगे। मीथेन गैस होता है, पहले तो आपको पता होना चाहिए मीथेन को इस प्रकार से लिखते हैं, इस प्रकार से तो क्या लिखते हैं, सी एच फोर ऐसे लिखा जाता है। और मीथेन आपके 75% होती है बायोगैस में, 75% होती है और बचा हुआ जो आपके परसेंट होता है वो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा होती है। ये भी आपसे पूछी जा सकती है। 25% आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है और 75% आपकी मीथेन गैस होती है। तो ये क्वेश्चन भी अच्छा है, इसमें आपके पूछा जा सकता है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है, ये भी आप नोट कर लीजिए। हालांकि अभी तक ये क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में नहीं आया है।
पृथ्वी के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण होता है। अब देखिए क्वेश्चन अच्छा है और इसमें पूछा गया कि त्वरण कितना होता है। तो गुरुत्वाकर्षण के कारण जो पृथ्वी के केंद्र पर है होता है वह त्वरण जीरो होता है या फिर शून्य होता है। ये क्वेश्चन अभी तक तो किसी एग्जाम में नहीं आया है, लेकिन अब आपके एग्जाम में आ सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि पृथ्वी के केंद्र पर जो गुरुत्वाकर्षण होता है उसके कारण त्वरण कितना हो जाता है, तो शून्य हो जाता है। आगे एक जो आपके क्वेश्चन पूछा गया है उसमें ही नीचे दो कॉलम दिए हैं, उनको आपस में मिलान करना है। विकल्प का चयन करके आपको मिलान करना है और ऑप्शन आपको नेक्स्ट पेज पर दे रखे हैं तो आप वहां से कर सकते हैं। देखिए लेते हैं कि क्या कह रहा है। पहला है तत्व जो निश्चित अनुपात में मिश्रित होते हैं, डेल्टन का परमाणु सिद्धांत। फिर इसमें कहा है परमाणु विखंडित नहीं हो सकता, आपकी अणुओं की संख्या का समान होती है। सल्फेट और ऑक्सालेट आयन ऋणात्मक होते हैं, जबकि मैग्नीशिया और स्थिर अनुपात का नियम। और आगे कहा है किसी तत्व के ग्राम परमाणु द्रव्यमान और यौगिक के ग्राम अणु द्रव्यमान में अमोनिया आयन धनात्मक होता है। अब आपको ये सारे मिलान करने हैं, ऑप्शन दे रखें और आगे आपकी ये रही चार ऑप्शन। तो इसका राइट आंसर टिक कर रखा है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है, पहले का तीसरा और बी का पहला, यानी कि आपकी ये दे रखा है पहले का तीसरा और बी का आपकी पहला। फिर आगे इसने दे रखा है कि सी का चौथा और डी का दूसरा, सी का आपके चौथा और डी का दूसरा, ये आपको पढ़ने हैं, ये मिलान किया हुआ है। यानी कि अब आपको समझ आ रहा होगा कि ऑप्शन ए कह रहा है तत्व जो निश्चित अनुपात में मिश्रित होते हैं ये स्थिर अनुपात का नियम है, समझ गई आप। फिर आपके कह रहा है कि परमाणु विखंडित नहीं हो सकते, ये डेल्टन का परमाणु सिद्धांत है, यानी कि वह अंतिम तत्व का अंतिम रूप जिसे और विभाजित नहीं किया जा सकता परमाणु कहलाता है, डेल्टन का नियम है। फिर आगे का है सल्फेट और ऑक्सालेट आयन ऋणात्मक होते हैं जबकि मैग्नीशिया और अमोनिया धनात्मक होते हैं, ऐसा कह रहा है। लाइन पूरी हो रही है, आपको वैसे भी समझ आ रहा होगा। और कि आगे ऑप्शन नंबर डी है किसी तत्व के ग्राम परमाणु द्रव्यमान और यौगिक के ग्राम अणु द्रव्यमान में अणुओं की संख्या समान होती है, ऐसा कह रहा है। तो ये आपको मिलान करना है। हालांकि PDF आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गोलीय दर्पण के परावर्ती पृष्ठ के मध्य एक बिंदु होता है जिसे क्या कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपको ए दे रखा है, इसे पोल कहते हैं, यानी कि ध्रुव। तो आगे आपके चार जो ऑप्शन है इनकी डेफिनेशन भी आप नोट कर लीजिए। पहला होता है ध्रुव। एक गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह के केंद्र को ध्रुव या पोल कहते हैं। फिर आपके है वक्रता केंद्र, इसे सी से दर्शाया जाता है और इसमें कहा है कि गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह गोले का एक भाग बनाती है। इस गोले के केंद्र को दर्पण की वक्रता आपके केंद्र कहा जाता है।
और ऑप्शन नंबर सी है फोकस। किरणें जो गोलाकार दर्पण पर पड़ने वाली प्रमुख अक्ष के समांतर आती हैं, वे एक अक्ष पर बिंदु पर मिलती है, उसे आपकी फोकस बिंदु कहते हैं। इस प्रकार से मान लेते हैं कि आपका दर्पण है और यहाँ आपके फोकस बिंदु बनता है जहाँ सारी किरणें एक जगह मिलती हैं। और ऑप्शन नंबर डी है आपके फोकस लंबाई इसे बोलते हैं, फोकल लंबाई या फोकस लंबाई। पोल और प्रिंसिपल फोकस के बीच की दूरी को आपके फोकस लंबाई कहा जाता है। तो आपके ऑप्शन नंबर ए की डेफिनेशन है, यानी कि जो आपके फिजिक्स के चैप्टर है वहाँ से एक डेफिनेशन का क्वेश्चन आ रहा है, इसे भी आप जरूर पढ़कर जाइए। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट आपकी क्वेश्चन दे रखा है what match the following with the correct response. Option आप देखकर पहचान जाएंगे watt, kilowatt, one K W H और एक एच पी। तो एक एच पी आपकी सात सौ छियालीस वोट के बराबर होती है, यानी कि आपको देखना है पहले का चौथ, यानी कि चौथे का डी। तो चौथे का डी आपके दो ऑप्शन में दे रखा है। फिर आपको मिलान करना है कि पहले का क्या होता है। तो वाट मैंने कल ही आपको करवाया है, कल परसों। ये होता है वर्क। क्या होता है वर्क। कार्य क्या होता है F into S. F into S कैसे होता है, तो एफ होता है आपके फोर्स जिसे बल बोलते हैं, न्यूटन में होता है, और एस होता है आपकी विस्थापन डिस्प्लेसमेंट जो आपकी मीटर में होता है। तो आपके वर्क बन जाएगा न्यूटन मीटर में, तो ये आपके न्यूटन मीटर भी दे रखा है। पहले का आपकी पहला, यानी कि आपको दिखाई दे रहा होगा। फिर किलो वाट कितना होता है, एक किलो वाट में हज़ार वाट होते हैं, और वन के डब्ल्यू एच मैंने कल ही आपको सॉल्यूशन करवाया है, three point six into ten raise की पावर आपके छः जूल होती हैं। तो चारों को आप मिलान कर सकते हैं, एकदम करेक्ट लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है मैथ का क्वेश्चन, और इंग्लिश में क्वेश्चन है, हिंदी वाले भी समझ पाएंगे। कह रहा है एन अमाउंट ऑफ पाँच सौ चार रुपये, यानी कि आपके पाँच सौ चार रुपये की अमाउंट है, is to be divided among the three persons A B C in the ratio of seven eight nine, how much amount will be B and C receive in total. अब इसमें कह रहा है कि एक पाँच सौ चार रुपये की टोटल अमाउंट है, उसे तीन जनों में बांटा गया है और तीनों में बांटा गया है, उसका अनुपात दे रखा है सात, आठ और नौ, और कहा है कि बी और सी को कुल कितने रुपए मिलेंगे। तो हम इसमें कर देंगे, हम कहेंगे कि तीन जनों को मिलान बांटना है, लेकिन कितने में बांटना है, तो इस अनुपात को जोड़ देते हैं। तो अनुपात को आप जोड़ेंगे, क्या कहेंगे कि आपकी सत्रह और सात, तो आप कहेंगे तीनों को जोड़कर कह देंगे हम चौबीस, और फिर आपको मल्टीप्लाई किससे करना है, तो मल्टीप्लाई आपको कितनों को देना है, बी और सी को देना है, और बी और सी को टोटल यानी कि दोनों का जोड़, तो बी और सी का आए आपकी नौ और आठ को जोड़ दीजिए, तो आप कहेंगे नौ और आठ को जोड़ने से बनता है आपकी सत्रह, है ना, तो सत्रह को काट देंगे। अब देखिए इससे मैं एकदम ईजी इजी स्टेप बताऊंगा जिससे हर कोई इसे कर पाए। आठ से एक बार काटिए या फिर तो इसे आप आठ से तीन बार में काट सकते हैं और इसे आप कह सकते हैं तिरसठ बार में। फिर तिरसठ से काट सकते हैं दो और इक्कीस बार में। और अब आपको गुणा करना है सत्रह इंटू इक्कीस, तो आप कहेंगे डायरेक्ट इसका आंसर आ जाएगा तीन सौ सत्तावन के करीब आएगा। कैलकुलेशन करके देख लीजिए, आई होप यही आ रहा है, मैंने कैलकुलेशन आगे नहीं की है, आपको ही कैलकुलेशन कंप्लीट करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए एक खंड है जो एक प्रोटॉन की जानकारी प्रदान करता है, उसे कहा जाता है। पहले तो डीएनए की फुल फॉर्म आप बताइए क्या होती है, डीएनए की फुल फॉर्म क्या होती है और आरएनए की फुल फॉर्म क्या होती है, ये आपको कमेंट में बताना है। अब जो आपको डेफिनेशन दे रखी है वो जीन की होती है। डीएनए खंड है जो प्रोटॉन की जानकारी देता है, उसे जीन कहा जाता है। यहाँ से आपकी डेफिनेशन में से ही क्वेश्चन आते हैं, आप डेफिनेशन याद कर लीजिए। जैसे कि आपकी है लाइसोसोम, ये जानवरों की कोशिकाओं में पाया जाने वाला झिल्लीदार अंग होता है। पहला ही ऑप्शन दे रखा है ना, तो इसका मैंने आपको ऑप्शन नहीं दे रखा, शायद आपको लाइसोसोम ऑप्शन नंबर ए दे रखा है ना, उसका ये डेफिनेशन है। नाभिक आपको ऑप्शन दे रखा है, उसकी डेफिनेशन है ये एक दो झिल्लियों से ढका हुआ जीव द्रव्य है जिसमें वंशानुगत जानकारियां होती है और गुणसूत्र ये एक स्ट्रिंग जैसी संरचना होती है जो जानवरों और पौधों की कोशिकाओं के केंद्रक के अंदर स्थित होता है। तो ये आपके तीन डेफिनेशन और आ सकती है, ऑप्शन से ही डेफिनेशन बन रही है। और डीएनए आरएनए की आपको फुल फॉर्म बतानी है, आपको कमेंट में छापना है, फिर मैं नेक्स्ट क्लास में इसके आंसर भी आपको बता दूंगा। आज की क्लास में बस इतना ही। क्लास को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें। हर शाम छः बजे क्लास होती है और बार्क प्री एग्जाम की प्लेलिस्ट में जाकर प्रीवियस क्लासेज भी अटेंड कर लीजिए। आज की क्लास में क्वेश्चन अच्छे थे लेकिन क्वेश्चन कम ही थे, तो आप लाइक शेयर जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। टेलीग्राम पर हमारी PDF मिल जाएगी, आप वहां से ले सकते हैं।